सो हेलो स्टूडेंट्स, आज का लेक्चर है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग सा होने वाला है, क्योंकि आज के इस लेक्चर के अंदर हम है वो एक इंपॉर्टेंट थ्योरम है वो प्रूव करने वाले हैं, जो कि एग्जाम की दृष्टि से देखा जाए तो इस साल के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट भी रहने वाली है। तो ये जो थ्योरम है वो नॉर्मली हम है वो वेन डायग्राम की हेल्प से है वो प्रूव करेंगे। तो वेन डायग्राम में है वो यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको वन बाय वन है वो वेन डायग्राम थोड़े से बता देता हूँ, जिससे आपका थोड़ा सा कॉन्सेप्ट है वो खुल के क्लियर हो जाए। देन इन्हीं की हेल्प से है हम वो ये थ्योरम है वो प्रूव करेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे जो फर्स्ट वाला वेन डायग्राम है वो यहाँ पे हम देखते हैं कि ये जो डायग्राम है ये यहाँ पे ए इंटरसेक्शन बी कॉम्प्लीमेंट को है वो प्रदर्शित कर रहा है। अब आप बात करोगे ये बी कॉम्प्लीमेंट का क्या मतलब हुआ, तो यहाँ पे हमने क्या किया है कि ये पूरा एक यूनिवर्सल सेट लिया है वेन डायग्राम में, और यहाँ पे हमने दो जो यहाँ पे सेट है, एक तो ए सेट लिया है गोल और एक ले लिया बी सेट गोल, दोनों का हमने इंटरसेक्शन करा दिया, ठीक है। देन अब हमने क्या किया है कि ये पूरा सेट ए है, ये पूरा सेट बी है, और ये जो इनका कॉमन वाला पार्ट है ना, ये वाला पार्ट, केवल ये ये वाला पार्ट, ये डिनोट करता है ए इंटरसेक्शन बी को, ठीक है। ये वाला पार्ट है वो डिनोट करता है ए इंटरसेक्शन बी को। अब मैंने यहाँ पे लिखा है ए इंटरसेक्शन बी का कॉम्प्लीमेंट, तो यहाँ पे आप है वो इस चीज़ में इतना सा ध्यान रखिए कि जहाँ भी बी है, बी वाला पार्ट जहाँ कहीं भी है वो वाला पार्ट आपको नहीं लेना है बी कॉम्प्लीमेंट में, केवल ए ए वाला पार्ट है वो लेना है। अब आपको पता है ये वाला पार्ट है, ये पूरा ए पार्ट है, लेकिन ये इतना सा पार्ट है, ये ए इंटरसेक्शन बी का पार्ट है, मतलब बी का पार्ट भी आ रहा है ना इसके अंदर, तो इसलिए हमें इस वाली चीज़ में ये वाला एंगल छोड़ना है और ये वाला पार्ट भी यहाँ पे छोड़ना है। तो देन ये इतना इतना सा पार्ट है वो ए इंटरसेक्शन बी कॉम्प्लीमेंट का आपके पास आएगा। सिमिलरली यदि हम ए इंटरसेक्शन बी की बात करें तो वो चीज़ मैंने यहाँ पे दिखाई दी है आपको कि ये वाला जो पार्ट है वो आपका ए इंटरसेक्शन बी वाला पार्ट है। नेक्स्ट थर्ड वाले डायग्राम में हम देखें तो मैंने लिखा है ए डैश इंटरसेक्शन बी, मतलब ए कॉम्प्लीमेंट इंटरसेक्शन बी का वेन डायग्राम कैसे बनेगा, तो उसमें सेम वैसी कंडीशन है, जिसके ऊपर भी कॉम्प्लीमेंट लगा हुआ है ना वो वो वाला पार्ट पूरा छोड़ना है, मतलब जहां भी ये दिखे ना ए वाला पार्ट वो पूरा छोड़ना है। तो आपको पता है ए वाला पार्ट ये है और साथ में ये वाले पार्ट में भी ए का अंश आता है क्योंकि ये इंटरसेक्शन बी वाला है, तो इस पूरे को छोड़ देते हैं और ये केवल बी बी वाला हम लिखेंगे। ये जो डार्क एरिया कर रखा है ना मैंने, ये बी बी वाला, ये आपका पार्ट कहलाएगा ए डैश इंटरसेक्शन बी, मतलब कि ए कॉम्प्लीमेंट इंटरसेक्शन बी का ये वाला डायग्राम है, वो वेन डायग्राम है, वो फुलफिल होता है, ठीक है। ये मैं क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि इस थ्योरम के अंदर ये सारी की सारी चीज़ें हैं वो हमारे पास काम में आने वाली है, इसलिए मैं यहाँ पे ये चीज़ बता रहा हूँ। नेक्स्ट हम बात करेंगे कि ए हमें केवल ए वाला पार्ट बताना है, तो ए वाला पार्ट क्या होगा, जो मैंने बताया है कि ये आपके पास यूनिवर्सल सेट हो गया, इसके अंदर हमने दो सेट लिए, ए सेट और बी सेट। तो ए वाला पार्ट कौन सा हुआ, ये पूरा का पूरा पार्ट, ये पूरा का पूरा पार्ट, इसके अंदर मैंने देखो ए इंटरसेक्शन बी वाला पार्ट भी इंक्लूड किया है, तो ये पूरा पार्ट ए को डिनोट करता है। सिमिलरली बी को, बी को डिनोट करता है ये वाला पार्ट, क्योंकि ये बी लिखा है ना, इसमें हम ए वाला अंश है वो छोड़ देंगे, यहाँ पे ए वाला अंश छोड़ देंगे, यहाँ पे बी वाला अंश छोड़ देंगे, तो हमारे पास ये ए वाला पार्ट आएगा, ये बी वाला पार्ट आएगा। और यूनियन का मतलब तो हम जानते हैं कि उस जिसमें ए और बी पूरा का पूरा आ जाए, तो ए और बी ये पूरा का पूरा वाला जो डार्क एरिया कर रखा है ना, ये पूरा ए यूनियन बी का वेन डायग्राम है वो शो हो रहा है। अब हम बात करते हैं हमारे थ्योरम के ऊपर। तो हमारी थ्योरम इस प्रकार से है कि cardinality of A union B है वो cardinality of A plus cardinality of B minus का cardinality of A intersection B के इक्वल होता है। अब कैसे होता है, इसको हम क्या करेंगे, इंडिविजुअली प्रूफ करेंगे। कहने का मतलब है पहले ये वाला पार्ट लेंगे, इसको किसी के इक्वल दिखाएंगे, देन ये वाला पार्ट लेंगे, उसको किसी के इक्वल दिखाएंगे, और दोनों में कुछ ऐसी संक्रिया कराएंगे कि हमारा ये पूरा का पूरा प्रूफ हो जाए। देखो कैसे करेंगे। यहाँ पे ए और बी है वो कोई दो सेट दे रखे हैं आपको, ठीक है, कोई परिमित कोई फाइनाइट सेट दे रखे हैं। तो यहाँ पे सॉल्यूशन की बात करें तो सबसे पहले चूंकि हम जानते हैं, आप ही बताओ मेरे को, जैसे एल एच एस वाले पार्ट में मैं ले रहा हूँ ए यूनियन बी, क्या ए यूनियन बी को मैं यहाँ पे ए इंटरसेक्शन बी का complement union A intersection B union A complement intersection B, क्या ये मैं लिख सकता हूं क्या? देखो कैसे, ए यूनियन बी का मतलब क्या हुआ, ये पूरा वाला पार्ट, यहां पे देखो ये पूरा वाला पार्ट आना चाहिए। तो पूरा वाला पार्ट कब आएगा, जब मैं ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट, जब तीनों पार्ट एक साथ ले लूंगा ना, तो मेरे पास बोलो ये ए यूनियन बी के इक्वल आएगा कि नहीं आएगा। इसमें ये वाला पार्ट आ गया तो इसको मैं वन, ये वन वाला देखो, फिर ये टू वाला देखो, देखो ये वाला पार्ट आ गया, फिर हमारे पास बचा कौन सा, ये वाला पार्ट, ये थ्री वाला देखो, तो वन टू और थ्री ये तीनों को तीनों जब ऐड हो जाएंगे, मिल जाएंगे, देन ये पूरा का पूरा बना कि नहीं बना, बन गया। तो इसलिए मैंने इसके इक्वल ये लिख दिया। अब नेक्स्ट आपको पता है यहाँ here A intersection B complement और ये ए इंटरसेक्शन बी और ये ए डैश इंटरसेक्शन बी, ये असंयुक्त समुच्चय है, असंयुक्त समुच्चय। अब आप बात करोगे कि असंयुक्त का क्या मतलब हुआ, देखो असंयुक्त सेट है वो वो सेट कहलाते हैं जिसमें कोई भी एलिमेंट है वो उभयनिष्ठ ना हो। आप खुद खुद ही देख लो, क्या इनमें कोई भी चीज आपको कॉमन दिख रही है क्या? ये वाला पार्ट देखो अलग ही है, ये आपका अलग ही है, ये वाला अलग ही है, कुछ भी कॉमन पार्ट नहीं है ना इसके अंदर। तो इसका मतलब ये सारे के सारे क्या है, असंयुक्त समुच्चय। और जब भी तीन सेट असंयुक्त समुच्चय के रूप में हमारे पास देखने को मिल जाए ना, तो वहां पे हम है वो योग नियम, एडिशनल रूल है वो लगा सकते हैं। तो इसलिए यहाँ पे हम योग नियम लगा सकते हैं, इसलिए योग नियम से ये जो यूनियन है ये प्लस में चेंज हो जाएगा। Cardinality of A union B है वो इक्वल हो जाएगा आपके पास cardinality of A intersection B का complement plus cardinality of A intersection B और प्लस में cardinality of A complement intersection B. इसको एक बार इक्वेशन नंबर हम वन दे देते हैं, ठीक है। सिमिलर केस, ये हमने एलएचएस वाले का काम निपटा लिया, अब हम चलते हैं आरएचएस में। सिमिलरली आप बताओ ए के इक्वल में क्या लिख सकता हूं? नाउ ए इक्वल, आप खुद ही देख के बता दो मेरे को, इसमें मैंने ए लिख रखा है तो ए में मैं कौन कौन सा पार्ट इंक्लूड कर सकता हूँ? ए में मेरे को एक तो ये वाला पार्ट चाहिए और एक ये वाला पार्ट चाहिए, तो बोलो मैं वन और टू को क्या मिक्स कर सकता हूँ क्या? वन और टू दोनों डायग्राम मिक्स होंगे तो ये वाला पार्ट भी आएगा और ये वाला पार्ट भी आएगा, सही है कि गलत है? तो यहाँ पे मैं इसको क्या लिख दूं, ये ए इंटरसेक्शन बी का कॉम्प्लीमेंट और union of A intersection B लिख सकता हूं मैं। आपको पता है ये दोनों है संयुक्त समुच्चय है, तो यहाँ भी योग नियम हम लगा सकते हैं, तो इसलिए कार्डिनलिटी ऑफ ए बराबर होगा cardinality of A intersection B dash plus में cardinality of A intersection B, क्योंकि ये दोनों असंयुक्त है, तो यहाँ से हमने क्या किया है, योग नियम लगा दिया और कुछ नहीं किया है। सिमिलरली बात करो बी के लिए, इसको मैं एक बार इक्वेशन नंबर टू दे देता हूँ। सिमिलरली बी, बी के लिए आप बताओ क्या लिख सकते हैं, बी वाले पार्ट में कौन सा आएगा, एक तो ये आएगा एक ये आएगा, तो मैं इन दोनों को लिख सकता हूँ क्या, सेकंड और थर्ड को आपस में मैं मिक्स कर दूं तो मेरे पास बी वाला बनेगा नहीं बनेगा। तो मैं क्या करूं यहाँ पे, A intersection B union of A complement intersection of B, तो इन दोनों को मैं क्या कर देता हूँ, मिक्स कर देता हूँ, तो मेरे बी के इक्वल आ जाएगा। आपको पता है दोनों असंयुक्त है, तो इसका मतलब कार्डिनलिटी ऑफ बी बराबर होगा cardinality of A intersection B plus में cardinality of A complement intersection B, योग नियम से, ठीक है। ये इक्वेशन नंबर आ गई थ्री। अब मैं क्या करूं, आपको पता है यहाँ पे सिद्ध करने वाले में दोनों जुड़ रहा है इक्वेशन दो और तीन, तो मैं क्या करूं इक्वेशन टू और थ्री को ऐड कर देता हूं। तो now add equation two and three, तो दो और तीन को मैं ऐड कर देता हूं। तो ऐड करूं तो मेरे पास देखो cardinality of A plus cardinality of B, L H S को एल एच एस में ऐड कर दो और आर एच एस को आर एच एस में। Cardinality of A intersection B dash plus cardinality of A intersection B plus में cardinality of A intersection B, और ये नीचे लिख देता हूं मैं प्लस में cardinality of A dash intersection में बी।
ठीक है। सो नेक्स्ट आप यहाँ पे देखिए कि हमारे पास जैसे कार्डिनलिटी ऑफ ए प्लस में कार्डिनलिटी ऑफ बी है और इक्वल में हमारे पास देखो ये वाला पार्ट है, ये दो बार है, ये वाला पार्ट है दो बार है, तो ए क्या है मैं इधर एल एच एस में ले आता हूँ, तो इधर लाऊँगा तो माइनस में आएगा ये ए इंटरसेक्शन बी, और इक्वल में मेरे पास जो बचा है वो चीज़ें लिख देते हैं, ए इंटरसेक्शन बी का complement plus A intersection B और प्लस में ए डैश इंटरसेक्शन में बी। अब बोलो इक्वेशन वन से कंपेयर करो, क्या ये वाली चीज़ और ये वाली चीज़ सेम नहीं है क्या? देखो सेम है, तो इसका मतलब इक्वेशन वन से ये इसके इक्वल लिख सकते हैं हम। तो डेट इज इंप्लाइज ये यहाँ पे cardinality of A plus cardinality of B minus का cardinality of A intersection B है, वो आपका इक्वल आया cardinality of A union B से बाई इक्वेशन वन, इक्वेशन वन से यूज करने पे। और यही चीज़ है वो आपको प्रूफ करके दिखानी थी, तो हैंस प्रूफ। सो होपफुली आपको पूरी की पूरी प्रोसेस है वो वेन डायग्राम की हेल्प से है वो समझ में आ गई होगी। किसी भी प्रकार का डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हैं। तो अब हम चलते हैं आपके एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की स्टूडेंट्स नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास इस प्रकार से है कि आपको मैथमेटिकल इंडक्शन रूल की हेल्प से है वो यहाँ पे ये प्रूव करके दिखाना है कि आपके पास ये जो पॉलिनोमियल, ये जो फंक्शन दे रखा है ना, ये आपके पास 64 से डिवाइडेड है।
सो इस तरफ़।
तो ये वाला चीज़ है वो हम इजी तरीके से है वो प्रूव कर सकते हैं। और इसी टाइप के कोई भी क्वेश्चन आए मैथमेटिकल इंडक्शन रूल से रिलेटेड तो वो भी हमें वो जैसे इस वाले क्वेश्चन में जो मेथड यूज में लेंगे ना सेम टू सेम वैसे ही उन क्वेश्चनों में यूज में लेके हम इजी तरीके से प्रूव कर सकते हैं। यहाँ पे कोई भी वैल्यू चेंज कर सकता है एग्जामिनर, ज़्यादा से ज़्यादा और कुछ नहीं हो सकता है इस क्वेश्चन में, कॉन्सेप्ट सारा का सारा सेम ही लगेगा। देखो कैसे सॉल्यूशन बात कर रहे हैं यहाँ पे, तो सबसे पहले ये जो फंक्शन है ये हम मान लेते हैं पी एन के इक्वल, कि पी एन बराबर आपके पास दे रखा है थ्री की पावर टू एन प्लस में टू, ये माइनस का एट एन और ये माइनस का नाइन। तो मैथमेटिकल इंडक्शन रूल से हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम वन के लिए इसको प्रूव करते हैं। तो यहाँ पे पुट एन बराबर वन, तो एन बराबर वन पुट किया और देखते हैं कि जो भी वैल्यू आती है क्या वो 64 से डिवाइडेड है क्या, क्या उसमें चौंसठ का भाग लग रहा है कि नहीं लग रहा है। तो एक पुट किया यहाँ पे, तो पी वन इक्वल टू ये आ गया आपके पास थ्री की पावर टू इंटू वन, ये टू प्लस टू माइनस का एट इंटू वन और ये माइनस का नाइन, ये हो गया आपके पास थ्री की पावर फोर कितना हो गया एटी वन, और ये माइनस का एट हो गया, माइनस का नाइन हो गया, ये माइनस का एट एट, ये हो गया आपके पास सिक्सटी फोर। ठीक है, हमारे पास आ गई सिक्सटी फोर और आपको पता है सिक्सटी फोर है वो सिक्सटी फोर को तो डिवाइड करता ही है, कोई भी संख्या है उसमें खुद का भाग तो लगेगा ही लगेगा। हैंस एन बराबर वन के लिए हमारी जो स्टेटमेंट दिया हुआ है वो सत्य है। ठीक है, अब नाउ हम यहाँ पे आपको पता है कि मान के चलते हैं कि ये जो फ़ंक्शन जो भी पॉलिनोमियल दिया हुआ होता है, ये n बराबर m के लिए या फिर k के लिए ये ट्रू मान के चलते हैं और उसको उसके आगे वाले पद, यानी m लेके चल रहे तो m plus one के लिए हमें दिखाना पड़ता है कि m plus one के लिए भी ये ट्रू है। तो हम यहाँ पे लेते हैं नाउ n बराबर m के लिए यहाँ पे जो फ़ंक्शन है सत्य है, ठीक है? N बराबर m के लिए सत्य है। तो इसलिए जब हम n की जगह m put करते हैं तो हमारे पास मान आता है थ्री की पावर में टू एम प्लस में टू माइनस का एट ऑफ़ m और माइनस के यहाँ पे नाइन, ठीक है? और इक्वल में हमें लेना पड़ेगा सिक्सटी फोर और यहाँ पे आप ले सकते हो कोई भी पूर्णांक के जहाँ पे के है वो बिलोंग कर रहा है नेचुरल नंबर से। अब आप बात करोगे कि सर इक्वल में ये फोर सिक्सटी फोर के हमने क्यों लिया है? तो ये इसलिए लिया है क्योंकि आपको पता है हम यहाँ पे ये दिखा रहे हैं कि ये एम के लिए सत्य है। सत्य होने का मतलब हुआ कि ये जो भी पद होगा ना हमारे पास ये चौंसठ से डिवाइडेड होगा। तो यहाँ पे देखो ये सिक्सटी फोर नीचे भेजेंगे तो ये सिक्सटी फोर से डिवाइड हो रहा है, मतलब ये मान के चल रहे हैं अपन कि ये सत्य है ये वाली चीज़। और यहाँ पे के है वो नेचुरल नंबर से बिलोंग कर रहा है, तो यहाँ पे के की वैल्यू वन भी हो सकती है, टू भी हो सकती है, कुछ भी हो सकती है, नेचुरल नंबर से बिलोंग कर रही है। दे भी रखा है कि एन है वो एक धनात्मक पूर्णांक है। तो यहाँ पे तो इसलिए हम यहाँ पे कोई पद दिखा देते हैं ताकि हमें आगे जैसे 64 से डिवाइड करें तो किसी ना किसी चीज़ की तो इक्वल आए ना, ऐसे वन के इक्वल आएगा तो अच्छा नहीं लगेगा, तो उस कारण से यहाँ पे ये के लिख रहे हैं हम, ठीक है, और ज़्यादा कुछ रोल नहीं है इसका। चलो नेक्स्ट देखते हैं हम। तो यहाँ पे इसके लिए ये सत्य हमने बता दिया, तो इसको एक बार इक्वेशन नंबर हम वन दे देते हैं। नेक्स्ट हमें दिखाना है कि ये n बराबर m plus one के लिए हमें इसको सिद्ध करना है। तो now put n बराबर m plus one, तो इसलिए तो यहाँ पे देखो n की जगह यहाँ पे m plus one है वो पुट करेंगे, तो थ्री की पावर टू इंटू में m plus one और प्लस में ऊपर पावर में टू माइनस का एट इंटू एम प्लस में वन और माइनस का नाइन। That is implies ये हो गया आपके पास थ्री की पावर टू एम, ये प्लस का टू और प्लस का टू जुड़ के फोर हो गया, ठीक है, और अंदर बचा माइनस के ये एट एम बच गया, माइनस का एट हो गया, माइनस के नाइन हो गया, ठीक है। और इक्वल में हम आगे लिख देते हैं यहाँ पे, तो ये हो गया थ्री की पावर में टू एम, ये प्लस में टू लिख देता हूँ मैं और इंटू में थ्री की पावर टू लिख देता हूँ। आपको बताया आधार समान हो तो घातें जुड़ जाती है, तो ये टू इसमें ऐड होके वापस यही वाली चीज़ बन जाएगी, लेकिन हमने इसको थोड़ा सा सेपरेट किया है क्यों किया है वो अभी मैं बताऊंगा आपको, ठीक है। ये हो गया माइनस का एट एम और ये जुड़ गया आपके पास माइनस के सेवनटीन हो गए, ठीक है। नेक्स्ट देखो, डेट इज़ इम्प्लाइज यहाँ पे ये थ्री की पावर टू नाइन लिख देता हूँ इन टू में। ये देखो थ्री की power two m plus two equation one से देखो किसके इक्वल है। थ्री की power two m plus two है तो यहाँ पे बाई इक्वेशन वन से देखो, यहाँ पे इक्वेशन वन से मैं क्या लिख सकता हूँ? थ्री की पावर में टू एम प्लस टू ये इक्वल होगा सिक्सटी फोर के ये प्लस के एट एम और ये प्लस के नाइन। बोलो, इसके इक्वल हुआ कि नहीं हुआ इक्वेशन वन से? थ्री की power two m plus two हो गया? सो नेक्स्ट है, वो वाली चीज़ है, वो यहाँ पे हम पुट कर देते हैं ना इक्वेशन वन का यूज़ लेके। तो यहाँ पे इक्वेशन वन इसको हम दे देते हैं। तो नेक्स्ट हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, नाइन तो बाहर है ही है तो ये हो गया आपके पास सिक्सटी फोर ऑफ़ के प्लस में एट एम प्लस में नाइन, ठीक है? और नेक्स्ट क्या है हमारे पास, माइनस का एट एम और माइनस के सेवनटीन, ओके? नेक्स्ट हम इसको थोड़ा सा सोल्व आउट कर लेते हैं ऊपर। तो यहाँ पे देखो, तो डेट इज़ इक्वल ये हो गया आपके पास नाइन के अंदर मल्टीप्लाई कर देते हैं तो sixty four into nine of k plus में ये हो गया आपके पास seventy two of m plus में ये हो गया एट्टी वन माइनस का एट एम माइनस के सेवनटीन डेट इज़ इक्वल इसको ऐसा का ऐसा ही रखो एक बार, है ना, नाइन के प्लस में ये सेवेंटी टू एम ये माइनस का एट एम कितना बचा, ये बच गया आपके पास सिक्सटी फोर ऑफ़ एम, ठीक है, और ये प्लस में हो गया एट्टी वन और सेवनटीन जुड़ गए तो ये हो गया आप, सॉरी एट्टी वन में से सेवनटीन गया तो ये कितना बचा आपके पास सिक्सटी फोर, ओके। नेक्स्ट यहाँ से पूरे से हम सिक्सटी फोर कॉमन ले लेते हैं तो अंदर क्या बचा नाइन के प्लस में एम और प्लस में वन, ठीक है। डेट इज इक्वल इसको सिक्सटी फोर और इस पूरे वाले पद को मैं लेमडा लिख दूं क्या यहाँ पे, जहां पे lambda equal to nine k plus में एम प्लस में वन है, ठीक है। तो बोलो ये मैंने क्यों लिखी है, क्योंकि आपको पता है के और जो एम है ये दोनों ही किस में बिलोंग कर रहे हैं, नेचुरल नंबर में, यानी कि मतलब ये दोनों ही संख्या क्या है, नेचुरल नंबर्स है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ये वाला लिखा है मैंने 64 ऑफ लेमडा, तो इसका मतलब हमारे पास जो हमने m प्लस वन पुट किया था तो ये वाला जो पद है वो बोलो 64 ऑफ लेमडा के इक्वल है कि नहीं है। 64 ऑफ लेमडा का मतलब हुआ कि ये 64 से डिवाइड है कि नहीं है। So hence hence m plus one के लिए ये जो पॉलिनोमियल हमने पी एन माना है वो सत्य है, ठीक है। सो होपफुली आपको पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट है वो समझ में आ गया होगा कि कैसे हमें वो आसानी से प्रूव करके दिखा सकते हैं by the use of the mathematical induction rule. So thank you for watching, मिलते हैं हम एक और न्यू वीडियो की तरफ, तब तक के लिए सी यू.